जै मातादी, I am sure आप लोग बहुत अच्छे से मादुरगा की पूजा कर रहे होंगे और अपने अपने तरीके से कोई व्रत रख रहा होगा, कोई मा के मंत्र पढ़ रहा होगा, कोई मा को अपने दिमाग में ला रहा होगा और कह रहा होगा कि मा मुझे शक्ती तो ताकि मैं इस दुनिया की सारी प्रॉब्लम को सॉल्व कर सको और अपनी प्रॉब्लम को सॉल्व कर सको, दुनिया की तो मुश्किल है, लेकिन अपनी प्रॉब्लम सॉल्व कर सको, सो मैंने भी आज सब्तशती का तीसरा चाप्टर पढ़ा ये तीसरा चाप्टर is all about thanking मा दुर्गा मा दुर्गा ने महिशा सुर्च से सारे देवताओं की रक्षा की सो इस चाप्टर में सारे देवता मा दुर्गा को धन्यवाद दे रहे हैं अपने अपने तरीके से सारी उनक मिला इस चाप्टर से वो यह मिला की सीचयशən सब के सामने आएंगी सब के सामने प्रॉब्लम्स आएंगी ऐसा कोई एंसान नहीं है जिसके सामने प्रॉब्लम्स नहीं आएंगी लेकिन वहस्टन मैंटर सलस्ताव d oo you face it ? fat do You come out of the situation being बहुत अच्छे से मन से उन पर विश्वास करके उनका ध्यान करें, तो there is no reason why we can't come out of the situation being more wise, yes and not wounded. I am reminded of a person who was in the military and was a very powerful young man who was in a very senior position and in a war he hit the spinal cord and spinal injury and he came to the wheelchair. Now he was very disappointed that I am so powerful, I am so powerful, I am so powerful, I am so powerful. अज मैं वीलचेर पर आगया, but then he had an option to choose, he had an option to be wounded और सोचते रहते परिशान होते रहते या फिर इसके बारे में कुछ करते, और पता है उन्होंने क्या किया, उन्होंने spinal injury के लिए एक बड़ा सा hospital खोल दिया, imagine, he is now the owner of that big hospital and सारे spinal cord injuries के वहाँ पर पेशन्स आते हैं और उनको बहुत सारी सुविधाय मिलती है और वो ठीक हो जाते हैं, तो आप देखिये, कैसे किस तरह से उन्होंने इस situation को संभाला, संभाला, coming out as being so wise and actually helping all so many other people, so he had an option, he could have actually just cried every day and blamed this and that and that but then he did not do that, he chose to be more wise and to help others, so हम भी मादुर्गाग पर विश्वास रख करके उनकी स्ट्रेंथ पर विश्वास रख के खोब सारी मा की पूजा करें और उनसे खोब सारी हिम्मत लें, स्ट्रेंथ लें और सारे सिच्वेशन का सामना खोब हसते खेलते कर सके, okay, so have a beautiful day, जै माता दी